हेलो दोस्तों, tayarikarlo चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज की वीडियो में हम देखेंगे हिंदी साहित्य का practice set 23। जैसा कि पिछली वीडियोस में हमने 1 से 22 तक के practice set देख लिए थे। दोस्तों, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन प्रेस कर लें और tayarikarlo के साथ तैयारी करते रहें। दोस्तों, यदि आप हिंदी साहित्य या hindivyakaran या हिंदी की जो हमारी gadya vidhayen हैं उनसे संबंधित वीडियोस देखना चाहते हैं तो चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर आप उन वीडियोस को देख सकते हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियोस हैं। जितनी भी गवर्नमेंट प्रतियोगी परीक्षाएं होती हैं जिनमें हिंदी साहित्य से संबंधित प्रश्न और सवाल या तथ्य पूछे जाते हैं तो यह चैनल, यह वीडियोस आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। इस वीडियो के अंत में पूछे गए सवाल का जवाब आप जरूर से जरूर दें। तो पहला सवाल है, विदेशी पृष्ठभूमि पर आधारित हिंदी उपन्यास है कौन सा है? ऑप्शन है पहला वे दिन, दूसरा रुको नहीं राधिका, तीसरा सात नदियां एक समंदर और चौथा उस शहर तक। नीचे कूट दिया गया है, कौन सा कूट सही है उसमें से हमें सही जवाब को चुनना है। पहला कूट है 1, 3 और 4 सही है, दूसरा है 1, 2 और 3 सही है, तीसरा है 3, 2, 3 और 4 सही हैं, या फिर चौथा 3 और 4 सही हैं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन दूसरा 1, 2 और 3 सही हैं। 1 मतलब वे दिन, 2 मतलब रुको नहीं राधिका और 3 मतलब सात नदियां एक समंदर। यह विदेशी पृष्ठभूमि पर आधारित हिंदी उपन्यास है। अगला प्रश्न है, प्रकाशन वर्ष के अनुसार निम्नलिखित कहानी संग्रह का सही अनुक्रम है। सही अनुक्रम कौन सा है? ऑप्शन है पहला इंसान के खंडहर, परिंदे, सतह से उड़ता आदमी, पीली छतरी वाली लड़की। दूसरा ऑप्शन है पीली छतरी वाली लड़की, परिंदे, सतह से उठता आदमी, इंसान के खंडहर। तीसरा ऑप्शन है सतह से उठता आदमी, इंसान के खंडहर, परिंदे, पीली छतरी वाली लड़की। और चौथा ऑप्शन है परिंदे, इंसान के खंडहर, सतह से उठता आदमी, पीली छतरी वाली लड़की। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन पहला इंसान के खंडहर जो कि 1950 में आई थी, परिंदे जो कि 1960 में आई थी, सतह से उड़ता आदमी 1971 में आई थी और पीली छतरी वाली लड़की 2001 में आई थी। तो प्रकाशन वर्ष के अनुसार यह कहानी संग्रह सही अनुक्रम में है। अगला प्रश्न है, जन्म वर्ष के अनुसार पाश्चात्य विचारकों का सही अनुक्रम है। ऑप्शन है पहला Matthew Arnold, Samuel Taylor Coleridge, Oscar Wilde, I A Richards. दूसरा ऑप्शन है Oscar Wilde, I A Richards, Samuel Taylor Coleridge, Matthew Arnold. तीसरा ऑप्शन है Samuel Taylor Coleridge, Matthew Arnold, Oscar Wilde, I A Richards. और चौथा ऑप्शन है I A Richards, Oscar Wilde, Matthew Arnold, Samuel Taylor Coleridge. तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन पहला Matthew Arnold, Samuel Taylor Coleridge, Oscar Wilde, I A Richards. अगला प्रश्न है, प्रकाशन वर्ष के अनुसार विद्यानिवास मिश्र के निबंध संग्रहों का सही अनुक्रम है। ऑप्शन है पहला तमाल के झरोखे से, शिरीष की याद आई, रथ यात्रा, शेफाली झर रही है। दूसरा ऑप्शन है तमाल के झरोखे से, शेफाली झर रही है, शिरीष की याद आई, रथ यात्रा। तीसरा ऑप्शन है शेफाली झर रही है, रथ यात्रा, तमाल के झरोखे से, शिरीष की याद आई। और चौथा ऑप्शन है शिरीष की याद आई, तमाल के झरोखे से, शेफाली झर रही है, रथ यात्रा। इसका सही उत्तर है ऑप्शन दूसरा तमाल के झरोखे से, शेफाली झर रही है, शिरीष की याद आई, रथ यात्रा। अगला प्रश्न है, कालक्रम की दृष्टि से साहित्य सिद्धांतों का सही अनुक्रम है। ऑप्शन है पहला रस, अलंकार, रीति, ध्वनि। ऑप्शन दूसरा रीति, रस, ध्वनि, अलंकार। ऑप्शन तीसरा अलंकार, रस, ध्वनि, रीति। और ऑप्शन चौथा ध्वनि, रीति, रस, अलंकार। इसका सही उत्तर है ऑप्शन पहला रस, अलंकार, रीति, ध्वनि। अगला प्रश्न है, प्रकाशन वर्ष के अनुसार निम्नलिखित रचनाओं का सही अनुक्रम है। ऑप्शन है पहला अनामिका, झरना, पल्लव, निहार। ऑप्शन दूसरा झरना, अनामिका, पल्लव, निहार। ऑप्शन तीसरा झरना, पल्लव, अनामिका, निहार। या फिर ऑप्शन चौथा पल्लव, निहार, झरना, अनामिका। इसका सही उत्तर है ऑप्शन दूसरा झरना, अनामिका, पल्लव, निहार।
अगला प्रश्न है, प्रकाशन वर्ष के अनुसार निम्नलिखित आत्मकथा का सही अनुक्रम है। कौन सा सही अनुक्रम है? ऑप्शन है पहला, आज के अतीत, सहचर है समय, टुकड़े टुकड़े दास्तान, क्या भूलूं क्या याद करूं। ऑप्शन दूसरा, क्या भूलूं क्या याद करूं, टुकड़े टुकड़े दास्तान, सहचर है समय, आज के अतीत। ऑप्शन तीसरा, क्या भूलूं क्या याद करूं, आज के अतीत, सहचर है समय, टुकड़े टुकड़े दास्तान। या फिर ऑप्शन चौथा, सहचर है समय, आज के अतीत, टुकड़े टुकड़े दास्तान, क्या भूलूं क्या याद करूं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन दूसरा, क्या भूलूं क्या याद करूं, जो कि उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में आई थी। टुकड़े टुकड़े दास्तान उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में, सहचर है समय उन्नीस सौ इक्यावन में और आज के अतीत दो हज़ार तीन में आई थी। अगला प्रश्न है, अंधा युग नाटक के अंक शीर्षकों का सही अनुक्रम है। ऑप्शन है पहला, कौरव नगरी, अश्वत्थामा का अर्धसत्य, पशु का उदय, गांधारी का शाप। दूसरा, कौरव नगरी, पशु का उदय, गांधारी का शाप, अश्वत्थामा का अर्ध सत्य। तीसरा है कौरव नगरी, पशु का उदय, अश्वत्थामा का अर्धसत्य, गांधारी का शाप। या फिर ऑप्शन चौथा, पशु का उदय, कौरव नगरी, अश्वत्थामा का अर्धसत्य, गांधारी का शाप। इसका सही उत्तर है ऑप्शन तीसरा, कौरव नगरी, पशु का उदय, अश्वत्थामा का अर्धसत्य, गांधारी का शाप। अगला प्रश्न है, प्रकाशन वर्ष के अनुसार निम्नलिखित उपन्यासों का सही अनुक्रम है। कौन सा सही अनुक्रम है? ऑप्शन है पहला, कठगुलाब, शेष यात्रा, सूरजमुखी, अंधेरे के, ठीकरे की मंगनी। ऑप्शन दूसरा, सूरजमुखी, अंधेरे के, शेष यात्रा, ठीकरे की मंगनी, कठगुलाब। ऑप्शन तीसरा, कठगुलाब, सूरजमुखी, अंधेरे के, ठीकरे की मंगनी, शेष यात्रा। या फिर ऑप्शन चौथा, कठगुलाब, ठीकरे की मंगनी, शेष यात्रा, सूरजमुखी, अंधेरे के। इसका सही उत्तर है ऑप्शन दूसरा, सूरजमुखी अंधेरे के, जो कि उन्नीस सौ बहत्तर में आई थी, शेष यात्रा उन्नीस सौ चौरासी में आई थी, ठीकरे की मंगनी उन्नीस सौ उन्यासी मतलब नब्बे में एक कम में आई थी, कठगुलाब उन्नीस सौ छियानवे में।
अगला प्रश्न है, काव्यशास्त्रीय ग्रंथों का कालक्रमानुसार सही अनुक्रम है। ऑप्शन है पहला काव्यादर्श, काव्य मीमांसा, वक्रोक्ति जीवितम, ध्वनि या लोक। अगला ऑप्शन है काव्य मीमांसा, काव्यादर्श, ध्वन्यालोक, वक्रोक्ति जीवितम। ऑप्शन तीसरा काव्यादर्श, ध्वन्यलोक, काव्य मीमांसा, वक्रोक्ति जीवितम या फिर ऑप्शन चौथा ध्वन्यालोक, वक्रोक्ति जीवितम, काव्य मीमांसा, काव्यादर्श। इसका सही उत्तर है ऑप्शन तीसरा काव्यादर्श, ध्वन्यलोक, काव्य मीमांसा, वक्रोक्ति जीवितम। अगला प्रश्न है, प्रकाशन वर्ष के अनुसार जयशंकर प्रसाद की रचनाओं का सही अनुक्रम कौन सा है? ऑप्शन है पहला प्रेम पथिक, लहर, आंसू, कामायनी। ऑप्शन दूसरा लहर, प्रेम पथिक, कामायनी, आंसू। ऑप्शन तीसरा आंसू, लहर, कामायनी, प्रेम पथिक या फिर ऑप्शन चौथा प्रेम पथिक, आंसू, लहर, कामायनी। इसका सही उत्तर है ऑप्शन चौथा प्रेम पथिक, आंसू, लहर, कामायनी। अगला प्रश्न है, कालक्रम के अनुसार निम्नलिखित आचार्यों का सही अनुक्रम कौन सा है? ऑप्शन है पहला रामानुजाचार्य, मध्वाचार्य, निम्बकाचार्य, वल्लभाचार्य। दूसरा मध्वाचार्य, रामानुजाचार्य, वल्लभाचार्य, निम्बकाचार्य। ऑप्शन तीसरा रामानुजाचार्य, निम्बकाचार्य, मध्वाचार्य, वल्लभाचार्य या फिर ऑप्शन चौथा निम्बकाचार्य, मध्वाचार्य, रामानुजाचार्य, वल्लभाचार्य। इसका सही उत्तर है ऑप्शन तीसरा रामानुजाचार्य, निम्बकाचार्य, मध्वाचार्य, वल्लभाचार्य। अगला प्रश्न है, प्रकाशन वर्ष के अनुसार निम्नलिखित रचनाओं का सही अनुक्रम कौन सा है? ऑप्शन है पहला एकांत संगीत, मधुशाला, सतरंगिनी, मिलन यामिनी। ऑप्शन दूसरा सतरंगिनी, मधुशाला, मिलन यामिनी, एकांत संगीत। ऑप्शन तीसरा मधुशाला, एकांत संगीत, सतरंगिनी, मिलन यामिनी या फिर ऑप्शन चौथा मधुशाला, सतरंगिनी, मिलन यामिनी, एकांत संगीत। इसका सही उत्तर है ऑप्शन तीसरा मधुशाला, एकांत संगीत, सतरंगिनी, मिलन यामिनी। अगला प्रश्न है, कालक्रम की दृष्टि से निम्नलिखित ग्रंथों का सही अनुक्रम कौन सा है? ऑप्शन है पहला भावविलास, काव्य निर्णय, जगद्विनोद, रस रहस्य। ऑप्शन दूसरा काव्य निर्णय, रस रहस्य, जगद्विनोद, भावविलास। ऑप्शन तीसरा भावविलास, काव्य निर्णय, रस रहस्य, जगद्विनोद या फिर ऑप्शन चौथा रस रहस्य, भावविलास, काव्य निर्णय, जगद्विनोद। इसका सही उत्तर है ऑप्शन चौथा रस रहस्य, भावविलास, काव्य निर्णय, जगद्विनोद। अगला प्रश्न है, कालक्रम की दृष्टि से निम्नलिखित रचनाकारों का सही अनुक्रम कौन सा है? ऑप्शन है पहला पुष्पदंत, सरहपा, हेमचंद्र, अदहमान। ऑप्शन दूसरा हेमचंद्र, सरहपाद, पुष्पदंत, अदहमान। ऑप्शन तीसरा सरहपाद, पुष्पदंत, अदहमान, हेमचंद्र या फिर ऑप्शन चौथा सरहपाद, हेमचंद्र, अदहमान, पुष्पदंत। इसका सही उत्तर है ऑप्शन तीसरा सरहपाद, पुष्पदंत, अदहमान, हेमचंद्र। अगला प्रश्न है, जन्मकाल के अनुसार निम्नलिखित रचनाकारों का सही अनुक्रम है। सही अनुक्रम कौन सा है? ऑप्शन है पहला अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध, श्रीधर पाठक, सुमित्रानंदन पंत, जयशंकर प्रसाद। ऑप्शन दूसरा अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध, श्रीधर पाठक, जयशंकर प्रसाद, सुमित्रानंदन पंत। ऑप्शन तीसरा श्रीधर पाठक, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध, जयशंकर प्रसाद, सुमित्रानंदन पंत या फिर ऑप्शन चौथा श्रीधर पाठक, जयशंकर प्रसाद, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध, सुमित्रानंदन पंत। इसका सही उत्तर है ऑप्शन तीसरा श्रीधर पाठक, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध, जयशंकर प्रसाद, सुमित्रानंदन पंत। अगला प्रश्न है, हरि अनंत हरि कथा अनंता कही ही सुनिही बहुविधि सब संता। राम कथा के प्रसंग में तुलसीदास ने यह बात किससे कहलवाई है? ऑप्शन है पहला याज्ञवल्क्य से, ऑप्शन दूसरा शिव से, ऑप्शन तीसरा तुलसीदास की स्वयं की उक्ति है या फिर ऑप्शन चौथा कागभुसुंडी से। इसका सही उत्तर है ऑप्शन तीसरा तुलसीदास जी की स्वयं की उक्ति है। अगला प्रश्न है, प्रेम शतक, प्रेम शतक के रचनाकार कौन है? ऑप्शन है पहला जगन्नाथ दास रत्नाकर, ऑप्शन दूसरा अंबिका दत्त व्यास, ऑप्शन तीसरा वियोगी हरि या फिर ऑप्शन चौथा दुलारे लाल भार्गव। इसका सही उत्तर है ऑप्शन तीसरा वियोगी हरि। अगला प्रश्न है, भारत में अंग्रेजों के बढ़ते प्रभाव के प्रति ध्यान आकर्षित करते हुए पद्मावत ने किस राजा के दरबार में कविता पढ़ा था? पद्माकर ने किस राजा के दरबार में कविता पढ़ा था? ऑप्शन है, जो कविता थी सबसे पहले वह देखते हैं। मीनागढ़ बम्बई सुमंद मंदराज बंग, बंदर को बंद करी बंदर बसावैगो, कहे पद्माकर कसकी काश्मीर हूँ को, पिंजर सो कलिंजर छुड़ावैगो, बांका नृप अलीजा महाराज कबौ, साजी दल पकरी फिरंगिनी दबावैगो, दिल्ली दहपट्टी पटना हूँ को झपट करी, कबहूक लत्ता कलकत्ता को लड़ावेगी। ऑप्शन है पहला अनूप गिरी, ऑप्शन दूसरा रघुनाथ राव, तीसरा दौलत राव सिंधिया या फिर चौथा जगत सिंह। सही उत्तर है ऑप्शन तीसरा दौलत राव सिंधिया। अगला प्रश्न है, तपेदिक की मरीज, तपेदिक के मरीज मन्नो की कथा किस कहानी में चित्रित है? तपेदिक की मरीज मन्नो की कथा किस कहानी में है? ऑप्शन है पहला मैं हार गई, ऑप्शन दूसरा बादलों के घेरे, ऑप्शन तीसरा सुहागिने, ऑप्शन चौथा जिंदगी और गुलाब। इसका सही उत्तर है ऑप्शन दूसरा बादलों के घेरे। अगला प्रश्न है, हरिदासी संप्रदाय, हरिदासी संप्रदाय के राधा कृष्ण हैं, कौन है? ऑप्शन है पहला आत्मनिष्ठ, ऑप्शन दूसरा लोक निरपेक्ष, ऑप्शन तीसरा जीवन सापेक्ष या फिर ऑप्शन चौथा लोक हितरक्षक। इसका सही उत्तर है ऑप्शन दूसरा लोक निरपेक्ष हैं। अगला प्रश्न है, संस्कृत का कोई भी शब्द मन चाहे ढंग से तोड़ मरोड़ कर तद्भव नहीं बनाया जा सकता है। उपर्युक्त विचार किस विद्वान का है? प्रस्तुत कथन किस विद्वान का है? ऑप्शन है पहला जॉर्ज ग्रियर्सन, ऑप्शन दूसरा रामविलास शर्मा, ऑप्शन तीसरा नामवर सिंह या फिर ऑप्शन चौथा सुनीति कुमार चटर्जी। इसका सही उत्तर है ऑप्शन दूसरा रामविलास शर्मा जी का है। अगला प्रश्न है, राही मासूम रजा, राही मासूम रजा के द्वारा रचित उपन्यास नहीं है। ऑप्शन है पहला कौन सा नहीं है? दिल एक सादा कागज, दूसरा कटरा बी आरजू, तीसरा समर शेष है, या फिर ऑप्शन चौथा टोपी शुक्ला। इसका सही उत्तर है ऑप्शन दूसरा कटरा बी आरजू, यह नहीं है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी रचना, निम्नलिखित में से कौन सी रचना गया प्रसाद शुक्ल सनेही की नहीं है? ऑप्शन है पहला प्रेम पचीसी, ऑप्शन दूसरा कृषक कृदंत, ऑप्शन तीसरा स्वप्न, या फिर ऑप्शन चौथा कुसुमांजलि। इसका सही उत्तर है ऑप्शन तीसरा स्वप्न। अगला प्रश्न है, मुरारी और नरगिस, मुरारी और नरगिस के प्रेम पर आधारित उपन्यास है। कौन सा उपन्यास है? ऑप्शन पहला पाप और पुण्य, ऑप्शन दूसरा सत्याग्रह, तीसरा आदर्श दंपत्ति, या फिर ऑप्शन चौथा चंद हसीनों के खुतूत। इसका सही उत्तर है ऑप्शन चौथा चंद हसीनों के खुतूत। चंद हसीनों खुतूत उपन्यास के पात्र हैं नरगिस, मुरारी, कृष्ण, असगरी, गोविंद। इसका अगला प्रश्न है कि आरे यौवन अभिरामा, की आरे यौवन अभिरामा, जत देखल तत कहे ना परियो, छओ अनुपम एक ठामा। उक्त काव्य पंक्तियों में कवि कहना चाहता है कि क्या कहना चाहता है? ऑप्शन है पहला रूप वर्णन करने में असमर्थ है, ऑप्शन दूसरा रूप वर्णन करने में संभ्रम की स्थिति में है, ऑप्शन तीसरा रूप वर्णन करने में समर्थ है, या फिर ऑप्शन चौथा आंशिक रूप से रूप वर्णन करने में समर्थ है। इसका सही उत्तर है ऑप्शन चौथा आंशिक रूप से वर्णन करने में समर्थ है। अगला प्रश्न है, नारी आकर्षण, नारी आकर्षण पुरुष को पुरुष बनाता है तो उसका आकर, उसका अपकर्षण उसे गौतम बुद्ध बना देता है। यह संवाद किस नाटक का है? ऑप्शन है पहला आधे अधूरे, ऑप्शन दूसरा आषाढ़ का एक दिन, ऑप्शन तीसरा पैर तले की जमीन, या फिर ऑप्शन चौथा लहरों के राजहंस। इसका सही उत्तर है ऑप्शन चौथा लहरों के राजहंस। अगला प्रश्न है, वट वृक्ष की छाया, वट वृक्ष की छाया में किस लेखक ने किसकी स्मृति को सुरक्षित रखने के लिए लिखी है? ऑप्शन है पहला अमृतलाल नागर की, ऑप्शन दूसरा कमलेश्वर की, ऑप्शन तीसरा हजारी प्रसाद द्विवेदी जी की, या फिर ऑप्शन चौथा अमृत राय की। इसका सही उत्तर है ऑप्शन पहला अमृतलाल नागर जी की। अगला प्रश्न है भक्ति के आंदोलन की। भक्ति के आंदोलन की जो लहर दक्षिण से आई उसी ने उत्तर भारत की परिस्थिति के अनुरूप हिंदी हिंदू मुसलमान दोनों के लिए एक सामान्य भक्ति मार्ग की भी भावना कुछ लोगों में जगाई। यह कथन किसका है? प्रस्तुत कथन है ऑप्शन पहला नंद दुलारे वाजपेयी, ऑप्शन दूसरा हजारी प्रसाद द्विवेदी, ऑप्शन तीसरा रामचंद्र शुक्ल, या फिर ऑप्शन चौथा विजय देव नारायण शाही। इसका सही उत्तर है ऑप्शन तीसरा रामचंद्र शुक्ल जी का है। प्रस्तुत कथन रामचंद्र शुक्ल का है। अगला प्रश्न है, सिद्धांत और योगियों की रचनाओं का जीवन की स्वाभाविक अनुभूति और दशा से कोई संबंध नहीं है, विशुद्ध साहित्य के अंतर्गत नहीं आती। यह विचार किसका है? ऑप्शन पहला वीरेंद्र वर्मा, दूसरा मुनि जिन विजय, ऑप्शन तीसरा हजारी प्रसाद द्विवेदी, या फिर ऑप्शन चौथा आचार्य रामचंद्र शुक्ल। इसका सही उत्तर है ऑप्शन चौथा रामचंद्र शुक्ल जी का है। दोस्तों आज का सवाल है, हिंदी में ऋतु संहार के रचयिता कौन है? ऑप्शन है A Shridhar Pathak, option B Thakur Jagmohan Singh, option C Bharatendu Harishchandra, या फिर ऑप्शन डी गुरु भक्त सिंह। दोस्तों अगर आपको इसका जवाब पता है तो वीडियो के कमेंट बॉक्स में जाकर आप अपना जवाब कमेंट कर दीजिए। अगर यह वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें tayarikarlo चैनल को। दोस्तों आप हमें सजेशंस दे सकते हैं, सुझाव दे सकते हैं किस तरह से हम आपके लिए अच्छी से अच्छी वीडियो लाने के लिए बेहतर काम कर सकें। अपना सजेशन हमें कमेंट कर सकते हैं। Thank you for watching this video.